नमस्कार दोस्तों, आप सभी का health and motivation and Hindi channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं Betnovate C नामक क्रीम का रिव्यू और आज की वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि Betnovate C जो क्रीम है वो किस काम के लिए यूज में ली जाती है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और इसको यूज करने से पहले आपको कौन-कौन सी चीज़ों को ध्यान में रखना है, इन सभी के बारे में जो डिटेल है वो आपको इस वीडियो में दी जाएगी। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। और दोस्तों इससे पहले हमने Betnovate N और पेंड्रम प्लस दो क्रीम्स के ऊपर बहुत ही बढ़िया रिव्यूज़ तैयार किए हैं और उन रिव्यूज़ को देखकर आप उन दो क्रीमों के बारे में कंप्लीट डिटेल है वो प्राप्त कर सकते हैं। उनकी लिंक है वो कार्ड में और डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जहां पर जाकर आप उन्हें जरूर देखें। दोस्तों Betnovate C अगर क्रीम की बात करें तो यह क्रीम है वो ग्लैक्सोस्मिथ क्लाइन जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है इसके द्वारा तैयार की गई है और बहुत ही ज़बरदस्त वायरल क्रीम है। Betnovate C के ऊपर हमारे को बहुत सारे जो दर्शक हैं उनकी डिमांड आई, उनकी कमेंट में उन्होंने लिखा कि आप Betnovate C नामक क्रीम है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल दीजिए और उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर इस क्रीम की मैं बात करूं तो सबसे पहले इसकी प्राइस की बात करें तो प्राइस, प्राइस है इसकी वो चालीस रुपये है और तीस ग्राम की यह क्रीम है वो आपको भारत के लगभग हर मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाएगी। अवेलेबिलिटी इसकी ज़बरदस्त है क्योंकि यह एक मेडिसिनल प्रोडक्ट है और किसी भी मेडिकल के ऊपर भारत में आपको यह क्रीम मिल जाएगी। अगर ट्यूब की बात करें तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर यह एल्यूमिनियम के ट्यूब में आती है और इसकी जो स्मेल है वो ज़रा भी अच्छी नहीं है और मेडिकल स्मेल कैसी होती है वैसी इसकी स्मेल है और आपको ज़रा भी यह अच्छी नहीं लगेगी। ट्यूब एल्यूमिनियम टाइप है और इसका अगर क्रीम खुद की बात करें तो क्रीम है वो बहुत ही सॉलिडली चिपचिपी क्रीम है। दोस्तों इस क्रीम के ऊपर बहुत सारी ऐसी भ्रामक अफवाहें फैलाई गई हैं कि इसको as a fairness cream use किया जा सकता है और गोरापन लाया जा सकता है। इसके लिए मैं आपको वीडियो के अंत में बहुत ही बढ़िया सलाह देने वाला हूं और मेरा जो मेन पर्पज़ है वीडियो बनाने का वो भी यही है। अगर दोस्तों इस Betnovate N क्रीम के नाम को देखें, इसका सी नाम क्यों रखा, क्योंकि इससे पहले Betnovate N और betnovate gm दो क्रीमें हैं जो इसी सेम कंपनी के द्वारा बनाई गई हैं। दोस्तों Betnovate C का नाम सी इसलिए रखा क्योंकि इसके अंदर क्लियोक्विनोल नामक एक जो, जो ड्रग है वो इसके अंदर शामिल किया गया है और इसके कारण ही इसका नाम सी रखा है। एन की अगर मैं बात करूं तो उसमें नियोमाइसिन मिलता है, इसके कारण उसका नाम एन रखा गया है। अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें कि कौन-कौन सी चीज़ों को मिलाकर इसको बनाया गया है तो इसके अंदर दो तरह की मेडिकेशन है वो शामिल की गई है। एक है बेटामेथासोन और दूसरा है क्लियोक्विनोल। दोस्तों बेटामेथासोन है वो एक स्टेरॉइड है जो कि मुख्य तौर पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने में यूज में ली जाती है। दोस्तों यह जो Betnovate C cream है वो खुद ही एक स्टेरॉइड क्रीम है जो कि इंस्टेंट रिजल्ट के लिए यूज में ली जाती है और किसी भी चीज़ को, इन्फ्लेमेशन को, इन्फेक्शन को तत्काल ठीक करने के लिए स्टेरॉइड क्रीम है वो यूज में ली जाती है, जिनका मुख्य तौर पर काम ही होता है तुरंत रिजल्ट देना। तो बेटामेथासोन स्टेरॉइड है वो मुख्य तौर पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन के ऊपर काम करता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करता है और स्किन इन्फ्लेमेशन मतलब सूजन वगैरह है तो भी उसको ट्रीट करता है और साथ में ही किसी को एक्जिमा की समस्या है तो उसको भी ट्रीट करने का काम है वो करता है।
दूसरे जो मेडिकल जो इसमें ड्रग मिलाया गया है उसके ऊपर अगर आएँ तो उसका नाम है क्लियोक्विनोल, जो कि एंटी फंगल है। दोस्तों खूब सारे ऐसे फंगल डिजीज हैं वो चमड़ी के ऊपर होते रहते हैं जो कि लगातार फैलते रहते हैं। तो उन फंगस जो होते हैं उनको कंट्रोल करना और जो फंगल इन्फेक्शन हुआ है उसको ट्रीट करने में क्लियोक्विनोल है उस ड्रग को उपयोग में लिया जाता है। इन दोनों को मिलाकर Betnovate C cream को मिलाया गया है। अब हम जानेंगे इस क्रीम के यूजेज, मतलब कि इनको किन किन चीज़ों के लिए इस क्रीम को यूज लिया जा सकता है। मैं दोस्तों आपको सलाह दूंगा कि आप कभी भी इसको खुद खरीद कर ट्राई ना करें। अगर आपको डॉक्टर सलाह देता है, फिजिशियन सलाह देता है, तो उसकी सलाह के बाद ही आपको खरीद कर इस क्रीम को यूज करना है। इस क्रीम का मुख्य तौर पर उपयोग है वो एलर्जी के लिए किया जाता है। शरीर की चमड़ी के ऊपर खूब सारी एलर्जी हो जाती है, किसी चीज़ से कॉन्टैक्ट के कारण एलर्जी हो जाती है या फिर कभी-कभी बिना छुए भी एलर्जी कुछ लोगों की हो जाती है। तो खुजली और एलर्जी को ट्रीट करने के लिए मुख्य तौर पर Betnovate C cream को यूज में लिया जाता है। इसके अलावा एक्जिमा की समस्या मिलियंस ऑफ केसेज मिलते हैं साल में भारत के अंदर, तो एक्जिमा के केसेज में भी इसको यूज में लिया जाता है। स्किन अगर जल जाती है तो उसके बाद जो दाग होते हैं उन दागों को जो लाइट करने के लिए भी इस क्रीम को उपयोग में लिया जाता है और घावों को ठीक करने में भी इस क्रीम का उपयोग है वो किया जाता है। अगर स्किन के ऊपर किसी भी प्रकार की इन्फ्लेमेशन है, रेडनेस है, तो भी इसको ट्रीट करने के लिए डॉक्टर हैं वो इस क्रीम की सलाह देते हैं। और स्किन सोरोसिस जो डिजीज होती है उसको ट्रीट करने में भी इस क्रीम का उपयोग लिया जाता है। तो मुख्य तौर पर आप समझ गए होंगे एलर्जी, एक्जिमा, रेडनेस और जो इन्फ्लेमेशन है उनको ट्रीट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, वो भी डॉक्टर की सलाह पर। यह क्रीम है वो करती यह है कि चमड़ी के ऊपर बैक्टीरियल और फंगल जो वृद्धि करते हैं, मतलब लगातार बढ़ते रहते हैं, उनको यह कंट्रोल कर देती है। और आपने देखा होगा कि कोई भी अपने फोड़ा फुंसी है अपनी चमड़ी के ऊपर, वो बैक्टीरियल रिएक्शन ही होता है, उनको कंट्रोल करने के बाद में वो, वो एकदम से ठीक होने लग जाता है। दोस्तों यह एक स्किन क्रीम है जिनको कि लिमिटेड एरिया में लगाना चाहिए, वो भी डॉक्टर की सलाह पर। दोस्तों वीडियोज, खूब सारे ऐसे वीडियोज और वेबसाइट्स के ऊपर जानकारी दी गई है कि आप इसको चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं और इसको अप्लाई करने के बाद चेहरा गोरा हो जाता है और दाग धब्बे वगैरह है वो सब मिट जाते हैं। यह दोस्तों बहुत ही बड़ी भ्रामक अफवाहें हैं जो कि लगातार फैलाई जा रही हैं। इनको आपको, इनके ऊपर आपको कभी विश्वास नहीं करना है, क्योंकि इस क्रीम को कभी 10-15 दिन से ज़्यादा यूज़ करना ही नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करेंगे तो अपनी स्किन है वो ख़राब हो जाएगी और बिना डॉक्टर की सलाह के इसको कभी भी यूज़ ना करें। दोस्तों इसको कंपनी ने एज ए fairness cream तक के तौर पर ना तो प्रमोट किया है और ना ही ये कंपनी किसी प्रकार का दावा करती है। तो फेयरनेस के तौर पर इसको यूज़ नहीं करना है। चेहरे के ऊपर आप लगातार अप्लाई करेंगे तो थोड़े दिनों के लिए आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं वो लाइट हो जाएंगे और आपके चेहरे के ऊपर है वो एकदम से फेयरनेस आ जाएगी, गोरापन आ जाएगा। लेकिन बाद में आपकी जो चमड़ी है वो स्टेरॉइड की आदी हो जाएगी और फिर आपको स्टेरॉइड लेना ही पड़ेगा, यानी कि चेहरे के ऊपर लगाना ही पड़ेगा, और नहीं लगाएंगे तो आपकी स्किन है वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से इरिटेट हो जाएगी। तो इसको, इसके लिए मैं आपको सलाह दूंगा कि आप अपनी चमड़ी को ख़राब मत कीजिएगा, अपने चेहरे के ऊपर एज ए fairness cream इसको पूरे चेहरे के ऊपर अप्लाई नहीं करना है, इसको सिर्फ लिमिटेड एरिया में ट्रीट करने के लिए ही अप्लाई किया जाता है। चमड़ी खराब हो जाती है, रेड हो जाती है और चमड़ी पतली हो जाती है और किसी किसी केसेज में चमड़ी के ऊपर यानी कि चेहरे के ऊपर अनवांटेड बाल भी उगाते हैं। तो ये सब जो साइड इफेक्ट है वो हो सकते हैं अगर आप इसको as a fairness cream use करते हैं तो। अगर चेहरे के चमड़ी के ऊपर अप्लाई करेंगे तो ज़बरदस्त तरीके से चमड़ी है वो इरिटेट होगी और आपको फिर मेडिकल ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, स्किन एक्सपर्ट पे एक्सपर्ट के पास जाकर ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, नहीं तो आपकी चमड़ी है वो पहले से पतली हो जाएगी और बहुत खराब हो जाएगी, जिसके कारण एक्ने और पिंपल्स निकलेंगे और चमड़ी है वो पूरी की पूरी डार्क हो जाएगी। तो दोस्तों आपको इसको as a fairness cream use कभी नहीं करना है, डॉक्टर की सलाह के ऊपर सिर्फ लिमिटेड एरिया में खुजली और एलर्जी के लिए ही इस क्रीम को यूज किया जाता है डॉक्टर की सलाह पर। वीडियो देखने के लिए आपका दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो में पूरी इस क्रीम के बारे में जानकारी मिल गई होगी और आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। दोस्तों अपने व्हाट्सएप, फेसबुक के ऊपर इसको जरूर शेयर कीजिएगा ताकि अपने अन्य दोस्तों को भी इसके बारे में पता चल सके और वो इस गुणात्मक जानकारी का फायदा उठा सके। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।